वेलकम तो न्यू लेसन शो इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा कि जब आपकी do google की campaigns तो आपको क्या करना ए यह तो हमने बहुत सिखा कि successful ads कैसे रन करने क्या करना है कि आप successful ads कर सको बट आज के lesson में मैं आपसे बात करूंगा कि जब campaigns fail हो रही हूँ तब आपको क्या करना है देखो कोई भी जो marketing campaign run कर रहे हो आप google के अंदर यह किसी भी marketing platform पे वो basically तीन parts में divide होता है पहला pre-launch दूसरा launch और तीसरा post-launch जो pre-launch होता है उसमें क्या होता है जो pre-launch campaign होता है वहाँ पे आप अपना marketing message decide करते हो ठीक है pre-launch वहाँ पे आप अपना audience decide करते हो कि किसे आपको add दिखानी है यहाँ पे आप अपने landing pages build करते हो launches बेसिकली आपने add run कर दी post-launch is launch करने के बाद का analysis अब अगर आपकी marketing fail हो रही है तो number one reason क्या हो सकता है आपका number one reason हो सकता है आपका marketing message ठीक है जी क्या हो सकता है reason आपका marketing message जो आप बोल रहे हो राइट जो आप वीडियो बना रहे हो उसमें आप जो बोल रहे हो वो लोगों के साथ connect नहीं कर रहा वो लोगों के pain के साथ लोगों के problem के साथ लोगों के desire के साथ connect नहीं हो रहा जब आपका marketing message लोगों के pain के साथ लोगों के problem के साथ connect नहीं होगा तो आपकी marketing क्या होगी ultimately fail होगी तो आपका marketing message सही नहीं है जब आपका marketing message सही नहीं होगा तो again आपकी marketing fail होगी तो अगर आपकी campaigns successful नहीं हो रही तो आप जाके देखो कि क्या आपका marketing message लोगों के साथ आपकी target audience के साथ align कर रहा है या नहीं कर रहा है दूसरी चीज audience अगर आपने audience गलत select की है अगर आप cricket का बैट बेच रहे हो ऐसे लोगों को जो की cricket खिलते ही नहीं तो आपका बैट नहीं खरीदेंगे राइट तो आप देखो क्या आपने सही audience audience select की हुई है या नहीं अगर आपने सही audience select नहीं की तो again आपके लिए problem है then आपको देखना है landing pages ठीक है कि क्या आपके landing pages सही है या नहीं है क्या अगें क्या आपके जो landing pages है वो जो आपका marketing message है उसको और बढ़ियां तरीके से बता रहें या नहीं बता रहें क्या आपके landing pages का structure सही है या सही नहीं आपको यह चीज़े देखनी है then add आपको क्या analyze करना है अपनी ads को क्या आपका marketing budget sufficient है या नहीं है क्या आप अंदर budget तो नहीं है क्या आपके goals बढ़े हो और आप पैसे कम लगा रहे हो क्या यह दिक्कत है देन आपको अपनी add analysis करनी है तीसरी चीज़ पोस्ट launch अब एक बार आपने campaign launch कर दिया देन आपको आपके landing pages पे और आपके marketing message पे तो ultimately सबसे जरूरी चीज़ है जो आपको change करनी है अगर आप अपने marketing को अच्छा बनाना चाहते हो अगर आप अपनी marketing से तो again ads बनाने से कुछ नहीं होगा गूगल पर जाके ad बना दी हो तो दो मिनिट के काम है असली मेहनत आपको इधर करनी पड़ेगी ठीक है तो जब भी campaign फेलो आप यह चीज़ देखो और analyze करो ठीक है और आप देखोगे कि आप बड़े अच्छे से अपने failed campaigns को भी successful बना प